हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini क्लासेस में। तो आज हम क्लास टेंथ की पॉलिटिकल साइंस का CHAPTER-4 देखने जा रहे हैं, जिसका नाम है जाति, धर्म और लैंगिक मसले। अच्छा, ये देखिए, ये जो मसले हैं ना, ऋग्वैदिक काल में तो जो है फिर भी ठीक थे, है ना। जब से उत्तर वैदिक काल आया तो ये बहुत ज्वलंत मुद्दे हैं और जो है उत्तर ऋग्वैदिक काल से ही ये मुद्दे जो है चले आ रहे हैं और आज तक ये मुद्दे जो है सुलझ नहीं पा रहे हैं। अब देखिए, सबसे पहले अगर हम बात कर लें कि लिंग आधारित भेदभाव, ये बहुत बहुत जो है व्यापक स्तर पर काम कर रहा है। जन्म से लेके मौत तक, है ना, शिक्षा से लेके रोजगार तक, हर जगह लैंगिक भेदभाव जो है वो साफ-साफ नजर आता है। और इस भेदभाव को जो है कायम रखने के लिए सामाजिक और राजनीतिक पहलू बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। अब ये बताइए कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ना एक इंडेक्स जारी किया जाता है, जिसमें भारत जो है 144 देशों की सूची में जो है 108 नंबर पे आता है। अब देखिए कितनी दयनीय स्थिति है, है ना। तो ये जो है रैंक ये सीधे-सीधे दिखाता है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि लैंगिक भेदभाव की जड़ें जो है वो कितनी मजबूत और जो है वो गहरी हैं। ठीक है, तो चलिए इस चैप्टर में देखें कि हमें क्या देखना है। परिचय में देख लेते हैं कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या देखेंगे। हमने पिछले अध्याय में क्या देखा था? सामाजिक विविधता लोकतंत्र के लिए कोई खतरा नहीं है। तो राजनीति में सामाजिक असमानताओं की अभिव्यक्ति जो है कोई असंभव बात नहीं है। कई बार तो ये जो है अभिव्यक्ति लोकतंत्र के लिए लाभकर होती है। अब इस अध्याय में हम इस विचार पे जोर देंगे कि भारत में लोकतंत्र के कामकाज के संदर्भ में परखने की कोशिश करेंगे। यहाँ हम जो है सामाजिक विभाजन और भेदभाव वाली तीन सामाजिक असमानताओं पर गौर करेंगे। ये हैं लिंग, धर्म और जाति। इन पे बेस्ड जो है हम राजनीति देखेंगे, क्या-क्या सामाजिक विषमताएं हैं ये भी देखेंगे, असमानताएं कैसी हैं और किस तरीके की हैं जो है राजनीति में अभिव्यक्त होती हैं। ठीक है, और हम इस पर बारी-बारी से गौर करेंगे। फिर हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि इस इन जो ये जो असमानताएं हैं ना, चाहे वो लैंगिक आधार पे हो, चाहे धार्मिक आधार पे हो, चाहे जाति के आधार पर हो, तो अलग-अलग अभिव्यक्तियां लोकतंत्र के लिए लाभकर हैं या नुकसानदेह हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम स्टडी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर में हम सबसे पहले जो है लैंगिक मसले के मुद्दे को देखेंगे। ठीक है, यानी कि लैंगिक मसले और राजनीति। ठीक है, देखिए मैं आपको एक बात बता दूं कि आज 21वीं शताब्दी शताब्दी जो है वो चल रही है, लेकिन आज के दौर में भी आप ये मानिए, आधुनिक भारत के दौर में भी आज भी जब पुत्र होते हैं ना, पुत्र पैदा होते हैं तो उनके जन्म पर धूमधाम के रूप में जो है उत्सव मनाया जाता है। वहीं दूसरी ओर ये भी सत्य है कि अगर एक पुत्री जन्म ले लेती है तो उसी घर में उदासी का माहौल छा जाता है। अब ये देखिए कि आज के ज़माने में हम जी कर भी कितनी हमारी रूढ़िवादिता वाली सोच है, है ना। तो पुत्र चाह में जो अंधे दंपति होते हैं वो पुत्री जन्म से पहले गर्भ में या फिर पुत्री जन्म के पश्चात उसकी हत्या करने का भयावह कार्य निश्चित ही मानवता को शर्मसार किया जाता है। कितना भयावह काम होता है ये, है ना, भ्रूण हत्या करना। एक जीवन जो अभी दुनिया में आया भी नहीं है उसको जो है भ्रूण में ही मार डालना, ठीक है। तो ये जो है भारत में लैंगिक असमानताएं जो है ना, ये बहुत व्यापक रूप से हैं। और ये जो है ये ये किस कारण से है? ये रूढ़िवादिता कारण से है, है ना, कि लड़के होंगे तो हमारा वंश आगे बढ़ाएंगे, लड़कियों को तो दूसरे घर जाना है, है ना। इसीलिए जो है प्रायोर में किसको रखते हैं, ये लड़कों को रखते हैं। अब देखिए हमारे धर्म ही देख लीजिए, हमारे धर्मशास्त्रों में स्त्री को देवी माना गया है, लेकिन इसके बावजूद भी उनके अस्तित्व को बचाने के लिए जीवन के जीवन के हर कदम पर संघर्ष करना पड़ता है उन उनका। अब देखिए, एक तरफ तो हम देवियों की पूजा करते हैं, परंतु उसी समय हम अपने ही परिवार की स्त्रियों का शोषण कर रहे होते हैं। अब हम जो है उस समाज का हिस्सा बन चुके हैं जिसके मूल्य और सिद्धांत दोहरे मापदंडों की मौजूदगी की वजह से अचरज नहीं है। अब ये देखिए कितनी मतलब कितनी घृणा वाली बात है कि हम जो है देवियों की पूजा करते हैं, लेकिन हमारे घर में जो है देवी है माता के रूप में, बहन के रूप में, पत्नी के रूप में, है ना, तो ये इन इनका हम शोषण कर रहे हैं। ये तो बहुत अजीब सी बात है। तो सीधे सीधे मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि जो है हमारे आचार विचार और कार्य ना हमेशा विपरीत होते हैं। देखिए, लैंगिक असमानता जो होती है आज के समय में एक बहुत गंभीर मुद्दा है, और आप ये मान के चलिए कि जब तक ये मुद्दा, अब आपको तो पता है कि पचास परसेंट हिस्सेदारी जो है महिलाओं की है, है ना, पुरुषों और महिलाओं की समान हिस्सेदारी है ना, तो क्यों इनको जो है हीन भावना से देखा जाता है? देखिए, अधिकांश लोगों का मानना ये है ना कि लैंगिक असमानता या फिर भेदभाव कह लीजिए, सिर्फ यानी कि धन कार्य में भागीदारी और साझेदारी पुरुषों की स्त्रियों के प्रति असंवेदनशीलता से संबंधित है। लेकिन सत्य तो ये है कि आज भी ऐसे संस्थान जो हैं परंपराओं, संरचनाओं और प्रणालियों को संरक्षण प्रदान करते हैं जो मूल रूप से स्त्री विरोधी होते हैं, या फिर ये कह लीजिए कि स्त्रियों को उनके अधिकारों और कर्तव्यों से वंचित रखना चाहते हैं। आप सभी को पता है कि आज की सदी में भी हमारा देश जो है वो पितृसत्तात्मक देश है। क्यों है पितृसत्तात्मक देश ही क्यों है? क्यों शादी के बाद लड़कियों को जो है पति का जो है वंश अपनाना पड़ता है, है ना, बच्चा पैदा होता है तो पिता के नाम से जो है उसका जो है कुल होता है। ये क्यों होता है? ये आज के ज़माने में भी आप देख लीजिए, अमेरिकी समाजशास्त्री जो विलियम, मैं ओगबर्न का नाम बता दे रही हूँ, इन्होंने जो है सांस्कृतिक रूप से पिछड़े अलैंगिक जो है लैंगिक समानता को पिछड़ा कहा है, ठीक है। तो अब ये देखिए कि सभी हमारा देश का विकासशील होने का ना तात्पर्य ये भी है, हमारा देश विकसित क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि लड़कियों की हिस्सेदारी ही इतनी कम है, लड़कियां कम पढ़ी लिखी हैं। अब आप ये मान के चलिए कि छिहत्तर प्रतिशत जहाँ लड़के पढ़े लिखे हैं ना, वहीं पे आप ये समझ लीजिए कि साठ प्रतिशत से कम लड़कियाँ पढ़ी लिखी हैं। अब देखिए, जहाँ पे पढ़ाने की बात अभी को पता है कि हमारा देश में जो है सिक्सटी परसेंट लोग जो हैं वो कृषक हैं, ठीक है, और कृषि जो है पूरा बेस्ड है मानसून पे, है ना। तो क्या होता है कि कभी-कभी जब कृषि में ज़्यादा पैदावार नहीं हो पाती तो लोग जो है अपनी लड़कियों की पढ़ाई रोक के लड़कों को पढ़ाना जो है ज़्यादा प्रेफर करते हैं, है ना। स्त्रियों का जो शोषण है ना वो हमारे भारतीय समाज में पुराने समय से ही चला आ रहा है, ठीक है। और जो है कुछ अपवादों को छोड़ दे तो नतीजा जो है यही सामने आता है कि आज के समाज में भी अधिकांश स्त्रियों को अपने जीवन से जुड़े महत्वपूर्ण फैसले लेने का अधिकार नहीं है। अब देखिए, इन सब बातों के बीच सबसे दुखद ये है ना कि स्त्रियों ने भी स्वयं पुरुषों के अधीन जो है उस स्वीकार कर लिया है, वो पुरुषों की अधीनता स्वीकार कर चुकी हैं और उन्होंने स्वयं ही अपने आप को जो है दोयम दर्जे का मान लिया है, जो कि बहुत गलत बात है। समाज में स्त्रियों को निचले स्तर के लिए जो है यह दो कारण प्रमुख हैं। पहला अत्यंत निर्धनता और दूसरा जो है वो शिक्षा का अभाव। और यही कारण है कि स्त्रियों को कम आमदनी वाले घरेलू कार्य और स्थानांतरित श्रमिकों के रूप में असंगठित रूप से कार्य करने के लिए बाध्य किया जाता है। स्त्रियों के लिए क्या कहा जाता है, वो बच्चे का पालन पोषण करेगी, घर संभालेगी, है ना। कभी आपने ये सुना है कि औरतें जो हैं बाहर की जिम्मेदारियां संभालेंगी? नहीं। और जो औरतें अगर थोड़ा बहुत बाहर की जिम्मेदारियां संभालती भी हैं तो उन्हें जो है घर आकर घर का सारा घरेलू वाला कार्य करना ही होता है, है ना। अब आइए इस चैप्टर में देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है, ठीक है। डिटेल में हम देखेंगे, इस मुद-, इस ज्वलंत मुद्दे पे हम चर्चा भी करेंगे, है ना। तो निजी और सार्वजनिक विभाजन, देखिए लड़के लड़कियों के पालन पोषण के क्रम में ये मान्यता है, उनके मन में बैठ गई है ये बात कि औरतों की मुख्य जिम्मेदारी क्या है, गृहस्थी चलाने की, बच्चों के पालन पोषण करने की। और यह चीज़ अधिकतर परिवारों के श्रम लैंगिक विभाजन में से झलकती है। औरतें घर का अंदर का सारा कामकाज, जैसे कि खाना बनाना हो गया, साफ़ सफाई करना हो गया, कपड़े धोना, बच्चों की देख रेख करना, है ना। जबकि मर्द जो है घर के बाहर काम करता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मर्द जो है ये सारे काम नहीं कर सकता, दरअसल ये वे ये सोचते हैं कि ऐसे कामों को करना औरतों के जिम्मे है, ठीक है। अब यही बात आप ले लीजिए, घर में जो है सिलाई बुनाई का काम औरतें करती हैं, ठीक है। लेकिन अगर वही सिलाई बुनाई का कार्य के लिए पैसे मिलते हैं तो मर्द लोग जो है वो खुशी-खुशी करते हैं। आप देखते होंगे दर्जियों को, है ना, अधिकतर पुरुष ही रहते हैं दर्जी। होटल के रसोइये ले लीजिए, पुरुष ही होते हैं, बहुत शौक से करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके लिए उन्हें पैसे मिल रहे हैं। और इसी प्रकार औरतें जो है घर के बाहर काम ना करती हों, ऐसा भी नहीं है। गांव में स्त्रियां पानी और जलावन जुटाने के लिए खेत में खटने का काम करती हैं, है ना।
जो है हम देखते हैं कि कोई गरीब स्त्री किसी मध्यम वर्गीय परिवार में नौकरानी का काम कर रही है, मध्यम वर्गीय स्त्री काम करने के लिए दफ्तर जा रही है। सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि अधिकतर महिलाएँ अपने घरेलू काम के अतिरिक्त अपनी आमदनी के लिए कुछ न कुछ काम करती हैं, लेकिन उनके काम को ज़्यादा मूल्यवान नहीं समझा जाता है, ज़्यादा प्रायोर नहीं समझा जाता है। और वही काम अगर जो है मर्द करके आए तो क्या होता है, उनको प्रायोरिटी दी जाती है। और जो है महिलाएँ करके आती है तो मूल्यवान नहीं समझ समझा जाता, उन्हें दिन रात काम करके भी उसका श्रेय नहीं मिलता है। अब देखिए श्रम के इस तरह के विभाजन का नतीजा क्या हुआ है। औरतें तो घर की चार दीवारी में सिमट के रह गई हैं और बाहर का सार्वजनिक जीवन पुरुषों के कब्जे में आ गया है। अब आप ये मान के चलिए कि आज हमारे देश की राजनीति में चाहे जिस क्षेत्र की बात कर लीजिए, चाहे मनोरंजन की बात कर लीजिए, है ना, चाहे राजनीति के क्षेत्र में बात कर लीजिए, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में बात कर लीजिए, औरतें क्यों पीछे हैं, क्या कारण है इसका, है ना? क्योंकि औरतों को वो जिम्मेदारी नहीं, पुरुष लोग जिम्मेदारी नहीं देना चाहते हैं, है ना। अब आप आज बात कर लीजिए, जब संविधान जो है लागू हुआ था, हमारा देश स्वतंत्र हुआ था, तो मात्र ग्यारह प्रतिशत महिलाओं की जो है भागीदारी थी हमारे संविधान में, ठीक है। आज भी बहुत ज़्यादा उनका जो है परसेंटेज नहीं बढ़ा है, अठारह से बीस प्रतिशत ही महिलाएं हैं राजनीति में। आप मुझे गिना दो नाम, लोकसभा के मेंबर्स में कितनी महिलाएं हैं, राज्यसभा के मेंबर में कितनी महिलाएं हैं, तो पुरुषों की अपेक्षा तो बहुत कम है, बहुत कम है ना। तो देखिए यहाँ लिखा भी हुआ है कि सार्वजनिक जीवन में खासकर राजनीति में उनकी भूमिका भूमिका जो है वो नगण्य है, ना के बराबर है ना। ये बात जो है अधिकतर समाजों में लागू होते हैं। पहले जो है सिर्फ पुरुषों को ही सार्वजनिक मामलों में भागीदारी करने, वोट देने या फिर जो है सार्वजनिक पदों के लिए चुनाव लड़ने की अनुमति थी। धीरे धीरे राजनीति में लैंगिक मुद्दे उभरे, ठीक है। ये लैंगिक मुद्दा जो है वो ज्वलंत होता गया। दुनिया के अलग-अलग हिस्से में औरतों ने जो है अपने संगठन बनाए, बराबरी के अधिकार हासिल करने के लिए कई आंदोलन चले हैं, ठीक है। ऐसे ही नहीं औरतों को अधिकार मिल गया है। विभिन्न देशों में तो महिलाओं को वोट देने का अधिकार के प्रदान के लिए आंदोलन चलाया गया है। आप मेरे प्रीवियस वीडियो देखिए, कक्षा सात में शायद मैंने पढ़ाया है कि महिलाओं ने वोट देने के लिए कितना बड़ा आंदोलन किया है, है ना। और इस आंदोलन में महिलाओं की राजनीति और वैधानिक दर्जे का ऊंचा उठाने का प्रयास किया गया है। देखिए लड़कियों की शिक्षा और रोजगार के अवसर बढ़ाने की मांग की गई, मूलगामी बदलाव मांग करने की जो है महिलाओं ने आंदोलन किया, व्यक्तिगत तौर पे, पारिवारिक तौर पे, है ना, बराबरी की मांग उठाई और इन्हीं आंदोलनों को नारीवादी आंदोलन का नाम दिया गया। तो लैंगिक विभाजन की राजनीति ना अभिव्यक्ति और इस सवाल पर राजनीतिक गोलबंदी ने सार्वजनिक जीवन में औरत की भूमिका को बढ़ाने में मदद की। आज हम वैज्ञानिक, डॉक्टर, इंजीनियर, प्रबंधक, कॉलेज और विश्वविद्यालय शिक्षक जैसे पेशों में बहुत सी औरतें पाते हैं, जबकि पहले इन कामों को महिलाओं के लायक नहीं समझा जाता था।
दुनिया के कुछ हिस्सों में, जैसे आप देख लीजिए स्वीडन हो गया, नॉर्वे, फिनलैंड, है ना, स्कैंडिनेवियाई देशों में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी का स्तर काफ़ी ऊंचा है, क्योंकि वहाँ पे जो है बराबर की भागीदारी है औरतों की, है ना। विकसित देश है, वहाँ पे पुरुषों के पढ़ाई के साथ साथ महिलाओं की भी पढ़ाई को उतना ही प्रायोरिटी दी जाती है, है ना। तो देखिए हमारे देश में ना आज़ादी के बाद से ही महिलाओं की स्थिति में कुछ सुधार हुआ है, पर वे अभी भी पुरुषों से काफ़ी पीछे हैं। हमारा समाज अभी भी पितृ प्रधान है, है ना। आप सभी को पता है कि जो है लैंगिक असमानता जो है शुरुआती दिनों से ही पुरुष और महिला के बीच असमानता का एक ज्वलंत मुद्दा रहा है। ये बहुत दुखद है कि मनुष्य जैविक अंतर सभी प्रकार के महत्व और अधिकारों को कैसे बदल सकता है, है ना। जन्म से लेके शादी तक, नौकरियों से लेकर जीवन शैली तक, दोनों लिंगों को मिलने वाली सुविधाओं और महत्व को अलग-अलग करते हैं, है ना। अब देखिए कि क्या होता है कि पितृसत्तात्मक जो है हमारा समाज अभी भी है, औरतों के साथ अभी भी कई तरीके के भेदभाव होते हैं, उनका दमन होता है। देखिए बात करते हैं पहली बात कि महिलाओं में ना साक्षरता की दर अब भी मात्र चौवन फीसदी है, जबकि पुरुषों में छिहत्तर फीसदी। और इस प्रकार स्कूल पास करने वाली लड़कियों की एक सीमित संख्या ही उच्च शिक्षा की ओर कदम बढ़ा पाती है। जब हम स्कूली परीक्षाओं के परिणाम पर गौर करते हैं तो देखते हैं कि कई जगह लड़कियों ने बाजी मार ली है और कई जगह अगर उनका प्रदर्शन बेहतर नहीं है तो कमतर भी नहीं है लड़कों से, है ना। लेकिन आगे की पढ़ाई के दरवाजे उनके लिए बंद हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि माँ-बाप अपने संसाधनों को लड़के लड़कियों दोनों पर बराबर खर्च करने की जगह लड़कों पर ज़्यादा खर्च करना पसंद करते हैं। अब ये स्थिति के चलते क्या होता है, अब भी ऊंची तनख्वाह वाले और ऊंची पोस्ट पे कौन है, महिलाओं की संख्या बहुत ही कम है, है ना। और भारत में औसतन एक स्त्री एक पुरुष की तुलना में रोजाना एक घंटा ज़्यादा काम करती हैं, पर उनको ज़्यादातर काम के लिए पैसे नहीं मिलते और इसलिए अक्सर उनके काम को मूल्यवान नहीं माना जाता। अगली बात ये देखिए, समान मजदूरी से जो है संबंधित अधिनियम में ये कहा गया है कि समान काम के लिए समान वेतन दिया जाएगा। बहरहाल काम के हर क्षेत्र में, यानी खेल कूद की दुनिया से लेके सिनेमा के संसार तक और कल कारखानों से लेके खेत खलिहान तक, महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम मजदूरी मिलती है, भले ही दोनों में समान काम किया ना हो, है ना। पुरुषों को हमेशा महिलाओं से ज़्यादा मजदूरी मिलती है। अगली बात यह है कि भारत में अनेक हिस्सों में माँ बाप सिर्फ लड़के की चाह होती है, ठीक है, लड़के लड़के पैदा करने की चाह होती है। लड़की को जन्म लेने से पहले ही ख़त्म कर देने के तरीके इसी मानसिकता से पनपते हैं, है ना। इससे देश में लिंग अनुपात प्रति हज़ार लड़कों पर लड़कियों की संख्या गिरकर 919 रह गया है और 2011 की जनगणना में प्रति हजार पुरुष में 940 महिलाएं हैं, ठीक है। 940 से लेके 943 तक शायद है, मैं, मुझे कंफर्म डेटा नहीं पता है, ठीक है, आप देख लेना, 940 से या फिर 943 है, ठीक। आगे बात करते हैं तो देखिए साथ लगा नक्शा ये बताता है, अभी हम नक्शे के माध्यम से भी देखेंगे कि कई जगहों पर यह अनुपात गिरकर 850 और कहीं-कहीं तो आप ये मान लीजिए कि 800 से भी नीचे चला गया है। कितनी दयनीय स्थिति है महिलाओं की, है ना। पता नहीं क्यों मुझे ये नहीं समझ में आता है कि जो है लड़कों को वंश बढ़ाने वाला क्यों कहा जाता है। एक औरत बच्चे पैदा करती है, है ना, वंश को आगे ले जाने का काम तो औरतें करती हैं ना, तो और हिस्सेदारी भी जो है औरतों और पुरुषों की बराबर बराबर की है, तो क्यों औरतों जो है औरतों का जो है उत्पीड़न किया जाता है, शोषण किया जाता है, ये चीज़ समझ से परे है बिल्कुल, है ना। लेकिन आज जो है हमारा समाज विकसित हो रहा है, बहुत सारे पढ़े लिखे लोग जो है अब लड़के लड़कियों में भेदभाव जो है नहीं कर रहे हैं, और यही यही सोच वाले के साथ जो है अगर युवा आगे बढ़ते रहेंगे तो शायद जो है कंडीशन कुछ चेंज हो, है ना। अब देखिए महिलाओं के उत्पीड़न, शोषण और उन पर होने वाली हिंसा की खबरें हमें रोज़ पढ़ने को मिलती हैं। आप अखबारों में रोज़ दिखे देखते होंगे इस महिला के साथ उत्पीड़न, फलान के साथ हिंसा, है ना, वर्क प्लेस पे हिंसा, ठीक। तो बहुत सारी ऐसी खबरें सुनने को मिलती हैं। शहरी इलाके तो महिलाओं के लिए ख़ास तौर पर असुरक्षित हैं, है ना। आपने निर्भया वाला जो है कांड सुना होगा, ठीक है। बहुत सारे ऐसे जो है केसेस दिखते हैं। वे अपने घरों में भी सुरक्षित नहीं हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ भी उन्हें मारपीट और अनेक तरह के घरेलू हिंसा झेलनी पड़ती है। अब देखिए ये हम लिंगानुपात का डेटा देख लेते हैं। हम ये देख रहे हैं प्रति हजार पुरुष में, ठीक है। अब ये जो पिंक से कलर्ड किया गया है ये है नौ सौ इक्यावन से अधिक महिलाएं हैं यहाँ पे प्रति हजार पुरुषों में। ये देखिए केरला हो गया, ठीक है, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल और इधर पूर्वोत्तर के राज्य, अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम, मेघालय, मिजोरम, है ना, ये सारे राज्य हो गए। फिर क्या है 926 से लेके 950 तक, ठीक है, ग्रीन पोर्शन वाले, ठीक। तो इस प्रकार आप देख लेंगे कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा, झारखंड, बिहार, ठीक है। 901 से लेके 925 सबसे ज़्यादा वाले देख लिया करिए और सबसे कम वाले देख लिया करिए, ठीक है। जो एकदम लाइट येलो में है वो 875 से भी कम। अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पंजाब और हरियाणा, ठीक है, पंजाब हरियाणा में जो है लड़कियों का प्रतिशत बहुत कम है, ठीक। और ये जो अनुपात है ना ये जीरो से छः वर्ष के लिंगानुपात है, ध्यान रखेंगे कौन सा अनुपात है, जीरो से छः वर्ष के बच्चों का। बात कर लेते हैं हम पितृ प्रधान क्या होता है, तो ये जो है इसका शाब्दिक अर्थ होता है पिता का शासन, है ना। इस पद का प्रयोग महिलाओं की तुलना में पुरुषों की ज़्यादा महत्व, ज़्यादा शक्ति देने वाली व्यवस्था के लिए भी किया जाता है।
अब यहाँ देखिए, विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं की संख्या देखिए, नॉर्डिक देश में 42.3 प्रतिशत, ठीक है, अमेरिका में 29.5 प्रतिशत। अब ऐसे ही देखिए अपने भारत में क्या स्थिति है, बहुत दयनीय स्थिति है, ग्यारह दशमलव आठ प्रतिशत, है ना, बहुत दयनीय स्थिति है। पूरे एशिया का देख लीजिए उन्नीस दशमलव आठ प्रतिशत। तो विकासशील देशों में तो स्थिति और भी दयनीय है। तो अब देखिए, अब हम बात करेंगे महिलाओं का राजनीतिक प्रतिनिधित्व, ठीक है। ये तो कोई छुपी हुई बात है नहीं कि औरतों की भलाई या फिर उनके साथ समान व्यवहार वाले मुद्दों पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया जाता, किसी से नहीं छुपा है, है ना। और इसी के चलते विभिन्न नारीवादी समूह और महिला आंदोलन इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि जब तक औरतों का सत्ता पर नियंत्रण नहीं होगा तब तक इस समस्या का निपटारा नहीं हो सकता। क्यों ये बात कही जा रही है? ये बात इसलिए कही जाती है कि जब तक औरतें जो है सत्ता पे नहीं पहुंचेंगी, अब आप ये मान के चलिए कि कहा जाता है ना कि औरतों का दुख औरतें ही समझ पाएंगी, तो यही वाली बात है। औरतें जब सत्ता पे जाएंगी ना तभी वो जो है वो झेलती आ रही हैं, वो चीज़ वो जो है सत्ता में उठाएंगी, उनके मामले उठाएंगी, है ना, उनके विकास के लिए कार्य करेंगी। तो यही चीज़ कहा कही जा रही है यहाँ पे, है ना। तो इस लक्ष्य को हासिल करने का एक तरीका ये है कि जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों में महिलाओं की हिस्सेदारी बढ़ाई जाए। बिल्कुल सही बात है। और भारत की विधायिका में महिला प्रतिनिधियों का अनुपात बहुत ही कम है। जैसे आप देख लीजिए, लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या पहली बार 2019 में ही चौदह दशमलव तीन छः फीसदी तक पहुंच सकी थी, है ना। और राज्यों की विधानसभा में उनका प्रतिनिधित्व पाँच फीसदी से भी कम है। और इस मामले में भारत का नंबर दुनिया के देशों में काफ़ी नीचे है, अभी हमने देखा है, है ना। तो भारत जो है ना, इस मामले में अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के कई विकासशील देशों से पीछे है। अब देखिए कि भारत की कितनी दयनीय स्थिति है, है ना। ये तो कहते हैं कि हम विकास कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं, लेकिन इस लैंगिक मामले का क्या है ना। कभी कभार कोई महिला प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री की कुर्सी तक आ गई है, पर जो है मंत्रिमंडल में पुरुषों का ही वर्चस्व रहा है। तो इस समस्या को सुलझाने का एक तरीका है। क्या तरीका है? तरीका तो निर्वाचित जो है संस्थाओं में महिलाओं के लिए कानूनी रूप से उचित हिस्सा तय कर देना है, ठीक है। एक बढ़िया तरीका है, कानूनी रूप से उनकी एक प्रॉपर हिस्सेदारी तय कर दी जाए। अब जैसे देखिए पंचायती राज में ही किया गया है, है ना। भारत में पंचायती राज के अंतर्गत कुछ ऐसी ही व्यवस्था की गई है। स्थानीय सरकारों में यानी कि पंचायतों और नगर पालिकाओं में एक तिहाई पद पे महिलाओं की हिस्सेदारी आरक्षित की गई है, ठीक है। इसी वजह से की गई महिलाएं जो है उन्हें आगे आने का रीइंफोर्समेंट का काम दिया गया है, है ना, ताकि महिलाओं महिलाएं जो हैं इस चीज़ की वजह से जो है आगे आएँ और सत्ता में जो है अपनी हिस्सेदारी बढ़ाएं।
आज भी जो है भारत के ग्रामीण और शहरी निकायों में निर्वाचित महिलाओं की संख्या 10 लाख से ज़्यादा है। देखिए, महिला संगठनों और कार्यकर्ताओं की मांग है ना कि लोकसभा और राज्यसभा यानी कि राज्य विधानसभाओं में भी एक तिहाई सीट महिलाओं के लिए रिजर्व कर देनी चाहिए। ठीक है, इससे वहाँ भी जो है उनकी हिस्सेदारी बढ़ेगी। तो संसद में इस आशय का एक विधेयक भी पेश किया गया था, पर 10 वर्षों से ज़्यादा अवधि पर वो लटका ही पड़ा है। सभी राजनीतिक पार्टियां जो है इस विधेयक को लेकर एक मत नहीं है और यह जो है पास नहीं हो सका, है ना। जब मत एक होंगे तभी तो पास होगा ना। तो लैंगिक विभाजन इस बात पर जो है एक मिसाल है कि कुछ खास में किस्म जो है खास किस्म के सामाजिक विभाजनों को राजनीतिक रूप देने की ज़रूरत है। इससे ये भी पता चलता है कि जब सामाजिक विभाजन एक राजनीतिक मुद्दा बन जाता है तो वंचित समूहों को किस तरीके से लाभ होता है। बिल्कुल लाभ होता है। अब ये सामाजिक मुद्दा ही है ना, लैंगिक विभेदता है ना, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। तो ये क्या हुआ, अगर इसे राजनीतिक मुद्दा बना दिया जाता है तो क्या होगा, महिलाओं का उद्धार ही होगा, हर फील्ड में वे आगे आएंगी, है ना। जिन्हें मौका नहीं मिलता है उन्हें मौका मिलेगा और वो भी जो है देश के हित में कार्य कर सकेंगी। तो क्या आपको लगता है कि अगर महिलाओं से भेदभाव भरे व्यवहार का मसला राजनीतिक तौर पर ना उठता तो उनको लाभ मिल पाना संभव था? आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए, है ना। आ, कुछ इस मुद्दे पे विचार करते हैं कमेंट बॉक्स में, है ना। तो आप सब अपना विचार ज़रूर रखिए, ठीक है। ये जो है हमारी पार्लियामेंट हाउस है, देख लीजिए, है ना। तो इसके आगे का मुद्दा जो है हम यानी कि जो है धर्म और जाति वाला मुद्दा अगले वीडियो में देखेंगे। आज हम सिर्फ लैंगिक मुद्दे को ही उठाते हैं। और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको पसंद आता है तो, और अगर ज़्यादा पसंद आता है तो एक आध कमेंट भी कर दिया करो, मैं थोड़े बहुत कमेंट ही देख के खुश हो लिया करूँ, है ना। Thank you very much.